चलिए, तो आज हम लोग बात करेंगे जनजातियों के जो देवी देवता है उनके बारे में। इसके पहले हम लोगों ने नृत्य को देखा था, जनजातियों में जो नृत्य प्रचलित है उन सभी नृत्य के बारे में हम लोगों ने बात किया था। यहाँ पर इसमें एक दो पॉइंट आपको और एक्स्ट्रा जो है वो ऐड कर लेना है। देखो यहाँ पर हम लोगों ने क्या देखते हम लोग क्या देखते हैं यहाँ पे कोल जनजाति देखते हैं यहाँ पे, ठीक है, कोल। तो इस कोल जनजाति में आपको एक नृत्य लिखना है कोल जनजाति का, दहका नृत्य, दहका नृत्य, ठीक है। इसको और आप लोगों को ऐड कर लेना है। इसके अलावा यहाँ पर हम लोगों ने जो बिल्मा नृत्य देखा हुआ है, ये देखिए बिल्मा नृत्य, इस बिल्मा नृत्य को कब किया जाता है अगर पूछा जाएगा तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। बिल्मा नृत्य कब करते हैं तो ये विजयदशमी के अवसर पर, मतलब दशहरा पर ये किया जाता है, विजयदशमी, ठीक है, विजयदशमी के अवसर पर मतलब कि दशहरा, ठीक है, दशहरा में ये जो नृत्य है वो किया जाता है, ठीक है, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। एक नृत्य हम लोगों ने और यहाँ पर देखा है, कौन सा नृत्य है यहाँ, डंडा नृत्य। देखिए डंडा नृत्य, ये डंडा नृत्य कब किया जाता है अगर पूछा जाएगा तो इसको ध्यान में रखेगा, ये भी मतलब हो सकता है कभी कभार ये पूछा जाए और एक आध बार ये पूछा भी गया है। डंडा नृत्य कब करते हैं, होली के अवसर पर, ठीक है, होली के अवसर पर। चलिए, तो इनको और थोड़ा सा आपको दिमाग में रखना है। दो तीन नृत्य हम लोगों ने यहाँ पे क्या क्या देखा, होली के अवसर पर डंडा नृत्य, इसको ध्यान में रखिएगा। विजयदशमी पर यह बिल्मा नृत्य हम लोगों ने देखा और कोल जनजाति का दहका नृत्य देखा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद हम लोग बात करेंगे जितने भी जो देवी देवता हैं जनजातियों का उसके बारे में। चलिए, देवी देवता फिलहाल तो ज़्यादा नहीं है, कुछ कुछ जनजाति हैं जिनका देवी देवता के बारे में हम लोग यहाँ पर देखेंगे और बहुत आसान है, आपको दो मिनट में याद हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग उरांव जनजाति, उरांव जनजाति का हम लोग देवी देवता देख चुके हैं, ठीक है। सरना देवी के बारे में आपको मैं बता चुका हूँ, सरना देवी की पूजा करते हैं, साल वृक्ष पर निवास करती है सरना देवी, ठीक है। तो उरांव जनजाति का क्या देखते हैं, सरना देवी, ठीक है, सरना देवी किस पर किस पर निवास करती है, साल वृक्ष पर निवास करती है, ठीक है, साल वृक्ष पर, ठीक है, साल वृक्ष पर निवास करती है, ये हम लोग देख चुके हैं। और वैसे भी हम लोग सरहुल त्यौहार देखते हैं, जब ये त्यौहार में हम लोग इसके बारे में बात कर चुके हैं। उरांव जनजाति में सरहुल त्यौहार देखते हैं, तो जो सरहुल त्यौहार है इसीलिए मनाते हैं कि साल वृक्ष जब साल वृक्ष के जब फूल लगता है साल वृक्ष पर, तब ये त्यौहार मनाते हैं, ठीक है। और ये मान्यता है कि जो साल का वृक्ष है उसमें सरना देवी निवास करती हैं, ठीक है। तो ये हो गया उरांव जनजाति। इसके बाद देखते हैं कोरबा जनजाति।
ठीक है, कोरवा जनजाति हम लोग देखते हैं। तो कोरवा जनजाति का जो देवी देवता है उसमें याद रखिएगा खुड़िया रानी, खुड़िया रानी। ठीक है, ये खुड़िया रानी याद रखिएगा कोरवा जनजाति में। ठीक है, और इसके बाद इसके बाद कौन सी जनजाति है यहाँ पे, कंवर जनजाति। ठीक है, कंवर जनजाति में देखते हैं हम लोग, तो कंवर जनजाति द्वारा सागराखंड, ठीक है, सागराखंड या फिर सगराखंड, सगराखंड बोलते हैं, सगराखंड जो देवता है उनकी पूजा करते हैं कंवर जनजाति। तो पहले तो हम लोगों ने क्या देखा, उरांव देखा है ना, उरांव, फिर कोरवा, उरांव जनजाति में सरना देवी, कोरवा जनजाति में खुड़िया रानी और कंवर जनजाति में सगराखंड। ठीक है, सगराखंड। तो इस प्रकार से तीन जनजाति के पहले हम लोगों ने देखा। अब देखिए इसके बाद यहाँ पे देखते हैं बैगा जनजाति। ठीक है, बैगा देखते हैं, फिर गोंड देखते हैं यहाँ पर। तो ठीक है, बैगा जनजाति, तो बैगा जनजाति में कौन कौन से देवता की पूजा करते हैं, तो बैगा जनजाति के यहाँ पे तीन देवी देवता का याद रखिएगा नाम। ठीक है, तीन हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। एक तो सबसे पहले याद रखिएगा ठाकुर देव। ठीक है, एक तो ठाकुर देव है, दूसरा दूल्हा देव याद रखिएगा, ठीक है, और तीसरा है बूढ़ा देव, बूढ़ा देव। ठीक है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बूढ़ा देव। ठीक है, ध्यान में रखना, बूढ़ा देव सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहाँ पे ठाकुर देव और यहाँ पे दूल्हा देव। तो ठाकुर देव क्या करते हैं, ठाकुर देव करते हैं भूमि रक्षा। ठीक है, भूमि रक्षा के लिए पूजा करते हैं ठाकुर देव का। दूल्हा देव क्या करते हैं, दूल्हा देव करते हैं बीमारी रक्षा। ठीक है, बीमारी से रक्षा करते हैं, बीमारी से रक्षा। तो ये भूमि रक्षा और यहाँ दूल्हा देव क्या करते हैं, बीमारी रक्षा करते हैं। तो गोंड जनजाति में याद रखिएगा ये मतलब तीन हम लोग देवता के बारे में बात करते हैं, कौन कौन सा, ठाकुर देव है, बूढ़ा देव है और दूल्हा देव है। ठीक है, बूढ़ा देव याद रखिएगा, इनके कुल देवता इस इनको माना जाता है। ठीक है, बूढ़ा देव को। चलिए, तो इसको ध्यान में रखना है आपको, ये बैगा जनजाति का। अब देखिए इसके बाद हम लोग क्या देखते हैं, गोंड जनजाति। इसी के जस्ट बाद हम लोग यहाँ पर गोंड जनजाति देख लेते हैं। तो गोंड जनजाति में एक बूढ़ा देव बस याद रखिएगा। गोंड जनजाति में क्या याद रखना है आपको, बूढ़ा देव। गोंड जनजाति में ये जो बूढ़ा देव हम लोग देखें यहाँ पर, यही चीज़ है आपका। ठीक है, ये इस प्रकार से।
और कभी मानकर चलिए अगर सिचुएशन आ जाता है कि अगर आपसे प्रश्न पूछ दिया जाए, यहाँ पे दूल्हा देव दिया रहेगा और ठाकुर देव या दूल्हा देव या फिर ठाकुर देव को कोई किसी में से एक दे देता है, ठीक है, दूल्हा या ठाकुर देव में किसी में से एक दे देता है और वहाँ पे बैगा नहीं है, ठीक है, अगर बैगा ऑप्शन में नहीं है और दूल्हा देव ठाकुर देव दोनों में से किसी एक को आपको चूज़ करना है, मतलब सॉरी यहाँ पे आपको अगर बैगा नहीं है, गोंड जनजाति के बारे में गोंड वहाँ दी, दिया हुआ है और ऑप्शन में क्या है आपका दूल्हा देव है या फिर ठाकुर देव है, तो वहाँ पे आपको गोंड जनजाति ले लेना है, ठीक है। अगर बैगा नहीं रहेगा उस कंडीशन में आपको क्या ले लेना है, गोंड जनजाति यहाँ पे लेना है, ठीक है। फिलहाल तो बूढ़ा देव में आपको दोनों को ही लेना, मतलब दोनों को लेना है। यहाँ पे बैगा है, बैगा का क्या रहेगा, बूढ़ा देव, गोंड का भी बूढ़ा देव है, लेकिन अगर दूल्हा और ठाकुर देव रहेगा इस कंडीशन में आपको गोंड का भी आप ले सकते हैं, ठीक है, अगर जहाँ पे बैगा नहीं रहेगा वहाँ पर। चलिए, क्योंकि मैंने बताया था आपको बैगा और गोंड में से, मतलब बैगा और गोंड बहुत सारी इसमें समानताएं होती हैं, ठीक है, समानता होती हैं, इस वजह से। <clears throat> चलिए देखो, ये बूढ़ा देव साल के वृक्ष में निवास करती हैं, इस प्रकार से भी इनकी मान्यता है। तो ये साल के वृक्ष याद रखिए, जैसे हम लोग सरना देवी का देखा उसी प्रकार से इसमें भी साल के वृक्ष में निवास करती करते हैं बूढ़ा देव, इस प्रकार से इसको आपको याद रखना है। चलिए इसके बाद क्या देखते हैं, बिंझवार देखते हैं हम लोग, ठीक है, बिंझवार जनजाति। तो बिंझवार जनजाति का, ठीक है, बिंझवार जनजाति, बिंझवार जनजाति में याद रखिएगा विंध्यवासिनी देवी, विंध्यवासिनी है ना, विंध्यवासिनी देवी। तो विंध्यवासिनी देवी की पूजा करते हैं बिंझवार जनजाति। और देखो बिंझवार जनजाति तीर की भी पूजा करते हैं, ठीक है। तीर को लोग क्या करते हैं, अपना जाति चिन्ह मानते हैं। तीर विवाह भी हम लोग इसमें देखते हैं, तो तीर को क्या करते हैं, तीर को जाति चिन्ह मानते हैं। इनका क्या चीज़ है, जाति चिन्ह है, इस प्रकार से। तो ये, ये बिंझवार का याद रखिएगा, तीर को क्या बन, क्या बोलते हैं लोग, मतलब अपना जाति चिन्ह मानते हैं। बिंझवार जाति का तीर जाति चिन्ह क्या पूछा जाएगा, तो तीर याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद हम लोग क्या देखेंगे यहाँ पे, कमार जनजाति, कमार, ठीक है, कमार जनजाति देखते हैं। कमार जनजाति में यहाँ पे दो देवताओं का नाम आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, दो देवी है, एक तो है छोटे मई, छोटे मई, और दूसरा क्या है, बड़े मई, ठीक है, छोटे मई और बड़े मई, दो देवी का नाम आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, छोटे मई और दूसरा कौन सा है, बड़े मई, ठीक है। अब इसके बाद देखिए मुड़िया, मुड़िया का हम लोगों ने बार बार देखा हुआ है क्या है, मतलब मुड़िया के बारे में हम लोग और बहुत सारा पढ़ चुके हैं। तो देखो मुड़िया जनजाति का हम लोग दो देवी देवता के बारे में आपको पहले भी समझा चुका हूँ, लेकिन फिर भी यहाँ पर एक बार देखते हैं। देखो एक तो हम लोग क्या देखे थे, अंगादेव देखे थे, ठीक है, ये अंगादेव, अंगादेव, और दूसरा क्या देखे थे, लिंगोपेन, ठीक है, ये लिंगोपेन। तो ये लिंगोपेन और अंगादेव, ये दो देवता हम लोग किसमें देखते हैं, मुड़िया जनजाति में। देखो यहाँ पर जो अंगादेव है इसमें हम लोगों ने क्या देखा था, अंगादेव की पूजा करते हैं, एबाल तोर नृत्य करते हैं। ठीक है, यहाँ पे एबाल तोर नृत्य के बारे में आपको बता चुका हूँ, नृत्य वाले नृत्य में हम लोग देख चुके हैं क्या करते हैं, एबाल तोर। ठीक है, एबाल तोर नृत्य देखे थे। जो अंगादेव हैं और लिंगोपेन हैं इनको काष्ठ से बनाते हैं, ठीक है, लकड़ी से बनाते हैं। तो क्या होता है, ये काष्ठ निर्मित होता है, लकड़ी से बनता है ये। और यहाँ पे ये एबाल तोर नृत्य इसमें करते हैं। और यहाँ पे हम लोग क्या देखे थे, ककसार नृत्य देखे थे। ठीक है, घोटुल के देवता जो लिंगोपेन है, ठीक है, घोटुल के देवता लिंगोपेन है, ये क्या चीज़ है, घोटुल के देवता है, घोटुल का देवता लिंगोपेन है। तो लिंगोपेन की आराधना के लिए क्या करते हैं, ककसार नृत्य किया जाता है। ठीक है, ध्यान में रखना है इसको भी। <clears throat> ठीक है, ककसार ककसार नृत्य। चलिए, और ये जो अंगा अंगादेव है ये कब मतलब अंगादेव की पूजा करते हैं तो यहाँ पे एबालतोर नृत्य करते हैं। मड़ाई महोत्सव जब मतलब मड़ाई मेला इनके द्वारा जब किया जाता है, मतलब मड़ाई पर्व जब मनाया जाता है मुड़िया जनजाति द्वारा, तो वहाँ पर अंगादेव की पूजा करते हैं। इसको भी हम लोग देख लिए, ठीक है, पर्व वाले चैप्टर में पर, पर्व में भी देखे थे। और यहाँ पे जो नृत्य हम लोग देखे थे, एबालतोर नृत्य, मड़ाई मेला, अंगादेव की पूजा करते हैं, इस प्रकार से मैंने आपको समझाया था इसको, तो वहाँ पर भी हम लोग देखें। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखना है आपको। मुड़िया के लिए दो है, अंगादेव, अंगादेव और लिंगोपेन। ठीक है, घोटुल के देवता है और ये मड़ई मेला जब मनाते हैं तब वहाँ पे इसका पूजा करते हैं अंगादेव का। ठीक है, एबालतोर नृत्य यहाँ पे करते हैं, यहाँ पे ककसार नृत्य करते हैं। ठीक है, ककसार नृत्य यहाँ पे किया जाता है। चलिए, तो इन इनको हम लोगों ने यहाँ इस प्रकार से देखा। अब इसके बाद और क्या बचा हुआ है, मुड़िया जनजाति हो गया। अब एक और याद रखिएगा, भतरा जनजाति। ठीक है, भतरा जनजाति। तो भतरा जनजाति का आप लोग याद रखिएगा। देखो भतरा जनजाति का ये जो एक देवता हम लोग देखते हैं शिकार, ठीक है, शिकार देवता देखते हैं। ठीक है, शिकार देवता, तो या तो आपको ये शिकार देवता कहीं कहीं पर लिखा रहेगा, या तो कहीं पर लिखा रहेगा सिकरी देवी, ठीक है, शिकार देवता या फिर सिकरी देवी या फिर शिकार देवी, इस प्रकार से लिखा रहेगा, या तो लिखा रहेगा शिकारी, ठीक है, शिकारी देवी, इस प्रकार से। तो इसमें कंफ्यूज आपको नहीं होना है, तीनों वही चीज़ है। ठीक है, अलग अलग नाम बस दिया गया है फिलहाल इसमें। देखो अलग अलग सोर्स में अलग अलग ये नाम दिया गया है, इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है। तो इसमें आपको किसको मानकर चलना है, देखो किसी को मतलब मानकर तो हालांकि कोई भी आप चल सकते हैं, जैसे कि शिकार देवता, इसको आप मानकर चलिए शिकार देवता जो है उनकी पूजा करते हैं, ये हम भतरा जनजाति में देख सकते देखते हैं। ठीक है, लेकिन अगर ऑप्शन में रहता है सिकरी देवी या फिर शिकारी देवी, तो भी आपको वहाँ पर इस, इसको लगा करके आना है। ठीक है, क्योंकि ये इस प्रकार से यहाँ पे अलग अलग सोर्स में अलग अलग है, तो हो सकता है किसी भी सोर्स का उठा करके पीएससी पूछ दे क्वेश्चन, तो वहाँ पे तीनों को थोड़ा सा ध्यान में आपको रखना है। ठीक है, चलिए थोड़ा थोड़ा अंतर है, ज़्यादा कुछ तो इसमें नहीं है, तो बस इसको दिमाग में आपको रखना है। बाकी हम लोगों ने ये देवी देवता को यहाँ पर देख लिया। देखो देवी देवता में हम लोगों ने क्या देखा, यहाँ पर उरांव जनजाति का हम लोगों ने सरना देवी देखा, ठीक है, उरांव जनजाति का सरना देवी देखा, कोरवा जनजाति का खुड़िया रानी देखा, कंवर जनजाति का सगराखंड है, बैगा का क्या है, ठाकुर देवता है, दुल्हा देवता, दुल्हा देव है, ठीक है, ठाकुर देव है, दुल्हा देव है और बूढ़ा देव है। बिंझवार जनजाति का विंध्यवासिनी देवी की पूजा करते हैं, ठीक है, तीर को जाति चिन्ह मानते हैं। कमार जनजाति का छोटे मई बड़े मई की पूजा करते हैं, ठीक है, कमार जनजाति। मुड़िया जनजाति में क्या देखा, अंगादेव लिंगोपेन देखें, अंगादेव लिंगोपेन की पूजा करते हैं, एबाल तो नृत्य करते हैं, घोटुल देवता की पूजा करते हैं, मतलब घोटुल के जो देवता लिंगोपेन है उनकी पूजा करते हैं। और ये भतरा जनजाति, इसमें हम लोग शिकार शिकार देवता के बारे में बात किया, ठीक है। चलिए तो इस प्रकार से हम लोगों ने ये देवी देवता को यहाँ पर कंप्लीट किया। अब इसके बाद हम लोग किसके बारे में बात करेंगे, जो जनजाति के जो नाट्य है उसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। देखिए तो जनजातियों में जो नाट्य है, ठीक है, ये नाट्य तीन प्रकार का नाट्य हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। एक तो यहाँ पर है, एक तो है भतरा नाट, दूसरा है खम्भ स्वांग, तीसरा है माओ पाटा, ठीक है। तो ये तीन नाट नाट्य है इनका, इनको हम लोग यहाँ पर एक एक करके देखते हैं। देखो तो सबसे पहले भतरा नाट। देखो तो जो भतरा नाट है ये किसके द्वारा किया जाता है, भतरा जनजाति के द्वारा किया जाता है, ठीक है, भतरा जनजाति के द्वारा ये नाट किया जाता है, भतरा जनजाति। और इसमें सिर्फ पुरुष ही भाग लेते हैं, ठीक है, पुरुष ही सिर्फ इसमें भाग लेते हैं, इसको ध्यान में रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी। कब किया जाता है, कोई भी उत्सव, ठीक है, या फिर यात्रा या फिर कोई मड़ई मड़ई महोत्सव वगैरह जब किया जाता है तब यहाँ पर भतरा नाट किया जाता है। मतलब कि कोई भी जो भी कोई भी प्रकार के अगर उत्सव हो रहे कहीं पर, मतलब इन भतरा जन जनजातियों में, तो वहाँ पर यह नाट किया जाता है, ठीक है, ये ड्रामा है। जबकि देखो इससे पहले हम लोगों ने नृत्य के बारे में बात किया था, हम लोगों ने क्या देखा था, नृत्य के बारे में बात किया था, जबकि ये क्या चीज़ है, नाट है, मतलब ये क्या चीज़ है, ड्रामा है, ठीक है, ये ड्रामा है। जबकि हम लोगों ने डांस के बारे में बात कर लिया है, ठीक है, डांस हम लोगों ने देख लिया है, जबकि ये क्या चीज़ है, ड्रामा है। तो ये ड्रामा और डांस में दोनों में थोड़ा सा आपको अंतर पता होना चाहिए। यहाँ पर हम लोग नाट के बारे में बात की, इसमें नाटक किया जाता है, ठीक है, अलग अलग प्रकार का कुछ इसमें कहानी को लेकर के नाटक किया जाता है। अब जैसे कि देखो इसमें कब किया जा रहा है, कोई भी उत्सव, यात्रा, मड़ई महोत्सव कुछ अगर हो रहा है तो वहाँ पर ये नाट किया जाता है। और इसे उड़िया नाट भी कहते हैं, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, उड़िया नाट भी इसको कहा जाता है, उड़ीसा से आया हुआ है, ठीक है, ये नाट ऐसा है, मान्यता है, ये जो नाट है भतरा नाट, ये किस कहाँ से आया है, उड़ीसा से आया है, इसी वजह से इसको उड़िया नाट भी कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट, ये पूछा जाता है। और इसे आदिवासियों का थिएटर, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसको याद रखिएगा, आदिवासियों का, छत्तीसगढ़ का आदिवासी थिएटर किसे कहते हैं, छत्तीसगढ़ का आदिवासी थिएटर किसे कहते हैं, तो ये भतरा नाट को, ठीक है, याद रखिएगा, भतरा नाट को छत्तीसगढ़ क्या कहते हैं, आदिवासी थिएटर कहा जाता है। ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे आप लोग। अधिकांश जो नाटक होते हैं वो रामायण, महाभारत और अन्य पौराणिक जो कथाएं हैं उस पर आधारित होती है। ठीक है, इस पर जो भी नाटक यहाँ पे किया जाता है, जो भी नाट्य यहाँ पे किया जाता है, वो जो नाट्य होता है उसमें रामायण, महाभारत या फिर अन्य जो भी पौराणिक जो कथाएं हैं उसी पर आधारित वहाँ पे जो नाट्य है वो किया जाता है। ठीक है, वहाँ पर जो भी नाट्य किया जाता है इन्हीं सब पर आधारित यह नाट्य को किया जाता है। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये सभी। अब देखिए इसके बाद क्या है, खम्भ सॉन्ग। ठीक है, खम्भ सॉन्ग। अब खम्भ सॉन्ग एक, अच्छा ये समझ में आ गया ना, यहाँ पे भतरा नाट। ठीक है, इसमें देखो ज़्यादा कुछ तो नहीं है, भतरा नाट में सिर्फ इतना बस याद रखना आपको, भतरा जनजाति द्वारा किया जाता है। छत्तीसगढ़ का आदिवासी थिएटर है, उड़िया उड़ीसा से आया हुआ है इसलिए उड़िया नाट भी बोलते हैं। अधिकांश जो नाट्य होता है वो रामायण, महाभारत, अन्य पौराणिक कथाओं पर यह होता है। ठीक है, ज़्यादा कुछ इसमें नहीं है, भतरा जनजाति द्वारा याद रखिएगा ये भतरा नाट किया जाता है। अब देखिए खम्भ सॉन्ग को देखिए, तो जो खम्भ सॉन्ग है ये खंभे के आसपास किए जाने वाला प्रहसन है। ठीक है, मतलब नाटक है, प्रहसन मतलब वही है, यहाँ पे नाट्य है, नाटक है। तो खंभे के आसपास मतलब कि देखो ये इसमें क्या होता है, एक खंभ, ठीक है, इस प्रकार से क्या करते हैं, खंभ गड़ाते हैं पहले। ठीक है, ये खंभ है, ये खंभ यहाँ पे गड़ा लिए हैं। खंभ का नाम क्या है, मेघनाथ खंभ। ठीक है, ये क्या चीज़ है, मेघनाथ खंभ। अभी मेघनाथ खंभ क्यों नाटक यहाँ पे इसको दिया जा रहा है नाम इसका, देखो मेघनाथ खंभ इसलिए नाम दिया जा रहा है, जो रावण पुत्र मेघनाथ है उन्होंने कोरकू जो जनजाति है, ठीक है, ये जो मेघनाथ खंभ है किसके द्वारा किया जाता है, कोरकू जनजाति के द्वारा, कोरकू जनजातियों द्वारा ये जो मेघनाथ खंभ है वो किया जाता है। तो कोरकुओं को एक बड़ी विपत्ति से बचाया था, जो मेघनाथ है, रावण पुत्र मेघनाथ, उन्होंने कोरकू जनजातियों को एक बहुत बड़ी विपत्ति से बचाया था, उसी की याद में, ठीक है, उसी की स्मृति में इस जो खंभ सांग नाट्य है वो किया जाता है। ठीक है, तो ये जो खंभा यहाँ पे गड़ा रहे हैं वो क्या चीज़ है, मेघनाथ खंभ है। ठीक है, क्या चीज़ है, मेघनाथ खंभ, ये मेघनाथ खंभ है। और किसके द्वारा ये किया जाता है, ये कोरकुओं द्वारा किया जाता है। ठीक है, कोरकू जो जनजाति है उनके द्वारा ये ये जो मेघनाथ खंभ गड़ाया जाता है और खंभ सॉन्ग जो नाट्य है वो किया जाता है। ठीक है, जो नाट्य है वो कोरकू जनजाति द्वारा ये किया जाता है। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। तो इसमें हम लोगों ने क्या क्या देखा, ये जो खंभ सांग नाट्य है, खंभ सांग जो नाट्य है वो खंभे के आसपास किए जाने वाला प्रहसन है, एक प्रकार का नाटक है, जिसका मतलब खंभ का आशा है मेघनाथ खंभ से, खंभ से किसका आशा है, मेघनाथ खंभ को ही मेघनाथ वहाँ पे खंभ बोल रहे हैं। और जो मेघनाथ है उन्होंने कोरकू जनजातियों को एक बार बहुत बड़ी विपत्ति से बचाया था, उसी की याद में ये खंभ स्वांग नाट्य कोरकू जनजातियों द्वारा किया जाता है। ठीक है, बस इतने पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए इसके बाद माओपाटा। ठीक है, माओपाटा के बारे में बात करते हैं, क्या है।
माओ पाटा, ठीक है। देखो माओ पाटा ये आपका मुड़िया जनजाति द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसमें देखो मुड़िया जनजाति द्वारा ये किया जाता है। ये जो माओ पाटा नाट्य है, नाट्य है वो खास करके गौर जो पशु हैं, ठीक है, गौर पशु के आखेट पर मतलब कि शिकार पर आधारित होता है। देखो यहाँ पर हम लोग एक गौर नृत्य के बारे में भी बात करते हैं जो कि माड़िया जनजाति और दंडामी माड़िया जनजाति द्वारा किया जाता है, ठीक। क्या करते हैं हम लोग, एक तो माड़िया जनजाति या फिर दंडामी माड़िया जनजाति क्या करते हैं, गौर नृत्य करते हैं, ठीक है। ये हम लोगों ने नृत्य में देखा था, ठीक है। गौर नृत्य कौन करते हैं, माड़िया या फिर दंडामी माड़िया करते हैं, ये गौर नृत्य। जबकि हम लोग मुड़िया जनजाति में क्या देख रहे हैं, ये माओ पाटा नाट्य के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। ये क्या चीज़ है आपका, नाटक है, ये नाट्य है, ठीक है, नाट्य है। जबकि हम लोग यहाँ पे नृत्य गौर नृत्य देखे थे, किसमें होता है ये, माड़िया जनजाति में, ठीक है। माड़िया या फिर दंडामी माड़िया में क्या किया जाता है, गौर नृत्य किया जाता है, जो कि विश्व का सबसे सुंदर नृत्य वेरियर एल्विन में इसको कहा हुआ है, ठीक है। वेरियर एल्विन ने गौर नृत्य को क्या कहा है, बाइसन हॉर्न नृत्य को क्या कहा है, विश्व का सबसे सुंदर नृत्य कहा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हम लोग माओ पाटा देख रहे हैं ये क्या चीज़ है, नाट्य है। इस नाट्य को किया जाता है मुड़िया जनजाति द्वारा, ठीक है। ये माड़िया है जबकि यहाँ पर ये मुड़िया है, ध्यान में रखिएगा। तो जो नाटक है मतलब जो नाट्य है उसको माड़िया जनजाति के द्वारा, सॉरी मुड़िया जनजाति के द्वारा यहाँ पे किया जाता है। जो नाटक है मतलब माओ पाटा जो नाट्य है इसको मुड़िया जनजातियों के द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा दिमाग आपको मतलब लगाना होगा कि कौन सा जनजाति है और क्या उसमें किया जा रहा है। तो हम लोगों ने मुड़िया में क्या देखा था, ठीक है, मतलब मुड़िया में हम लोगों ने क्या देखा, ये माओ पाटा देखा। जबकि माड़िया और दंडामी माड़िया में हम क्या देखते हैं, गौर नृत्य देखते हैं। वो भी आपका पशु के आखट पर आधारित होता है, ठीक है, पशु के शिकार पर आधारित होता है माड़िया जनजाति का जो गौर नृत्य है वो भी। और ये जो माओ पाटा नाट्य है ये भी आपका आखेट पर ही आधारित है, शिकार पर ही आधारित होता है। इसमें भी गौर पशु या फिर जो बाइसन पशु है उसका शिकार किया जाता है और जो वहाँ पे शिकार किया जाता है, शिकार करके उसको लाया जाता है और फिर गांव में फिर वहाँ पे सब मिलजुल करके वहाँ पे नाच करते हैं, मदिरा का पान करते हैं, सिरहा देव को मदिरा चढ़ाते हैं। इस प्रकार का उनका जो प्रोसेस है वो होता है। तो इसको एक नाटक के रूप में दर्शाया जाता है, ठीक। इन सभी को क्या किया जाता है, एक नाटक के रूप में दर्शाया जाता है। इसी को माओ पाटा नाट्य यहाँ पे कहा गया है, ठीक है। तो माओ पाटा जो नाट्य है वो किस प्रकार, मतलब किस प्रकार से होता है, इसमें इसमें क्या होता है, मुड़िया जनजाति के जो जनजाति हैं वो करते हैं, ठीक है। मुड़िया जनजाति के लोग क्या करते हैं, माओ पाटा नाट्य करते हैं। इसमें बाइसन पशु के आखेट पर आधारित होता है, ठीक है। मतलब बाइसन जो बाइसन पशु है मतलब कि गौर पशु है, इस गौर पशु के शिकार किया जाता है, ठीक है, शिकार किया जाता है और उस शिकार का जो प्रोसेस उसको एक आ, मतलब नाटक के रूप में प्रस्तुत किया प्रस्तुत किया जाता है। हालांकि मतलब इस प्रकार शिकार नहीं किया जाता, वो जो शिकार का जो प्रोसेस है उसी को नाटक के रूप में वहाँ पे दिखाया जाता है, ठीक है। नाट्य में शिकार के उपरांत गौर को क्या गौर को क्या करते हैं, गांव लाते हैं, ठीक है, लाते दिखाया जाता है तथा नृत्य गीत का आयोजन किया जाता है, ठीक है। गांव वाले क्या करते हैं, गाना और जो भी नृत्य है वो सभी वहाँ पे करते हैं, ठीक है। तो इस जो माओ पाटा ना, नाट्य है इसमें वही चीज़ दिखाया जाता है कि गौर पशु का शिकार करके लाया जा रहा है और वहाँ पे फिर सभी मिलजुल करके डांस कर रहे हैं, नाच रहे हैं और फिर जो सिरहा देव है उनको मदिरा का मतलब मदिरा चढ़ाया जाता है। फिर खुद सभी जो मतलब गाँववासी हैं वो लोग क्या करते हैं, मदिरा का पान करते हैं। तो इस प्रकार से एक नाटक होता है, मतलब नाट्य होता है जिसमें ये इन सब चीज़ों को दर्शाया जाता है, ठीक है, बताया जाता है।
चलिए, तो ये हम लोगों ने यहाँ पे नाट्य तक देखा। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, इसके बाद हम लोग यहाँ पर कुछ कुछ और हैं, मतलब ये जो गोदना है उसको देखेंगे, फिर जो प्रमुख जो व्यक्तित्व है उनके बारे में बात करें, जो जनजाति व्यक्तित्व है उनको हम लोग देखेंगे। इसको हम लोग नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें आप लोगों को इसके बारे में मैं डिस्कस करूँगा, ठीक है। आज यहीं पे इसको ख़त्म करते हैं, बाकी दूसरा लेक्चर में हम लोग देखेंगे।